हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज बहुत टाइम बाद व्लॉग आया है चैनल पर। काफ़ी टाइम से कोई व्लॉग नहीं आ पाया है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। आज मैं बनाने जा रही हूँ arbi ke patte ki sabji. इसको दाल के साथ में लपेट के इसके मैं पकौड़ियाँ बनाऊँगी और उसकी सब्ज़ी बनाए बनाऊँगी। तो रेसिपी बहुत ही टेस्टी सी है, तो प्लीज़ वीडियो को देखिएगा। और यहाँ पे मैंने पत्ते से डंठल को अलग कर दिया है। और ये पत्ते ना मैंने अपने जो गमले में थोड़ी बहुत गार्डनिंग की हुई है छत पे, तो वहीं से मैं तोड़कर लाई हूँ। तो यहाँ पे उड़द की दाल मैंने पहले ही पीस कर फ्रिज में लगा दी थी, तो वही पत्ते पे पूरे पत्ते पे अच्छे से लेप कर देंगे और उसके बाद पत्ते का ऐसे रोल बना लेंगे, किनारे साइड साइड पे दाल लगाकर ऐसे रोल कर लेना है। तो सारे पत्तों को मैं ऐसे ही रो, रोल कर लूँगी दाल लगा लगा कर। और दाल में मैंने ना थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है और थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और नमक, सिंपल बस इतना ही रखना है। और हाँ, लहसुन डाला है आठ आठ दस कलियाँ, तो उस सबको मैंने पेस्ट कर लिया है। और पत्ते मेरे सारे रोल हो गए हैं। और अभी इनको स्लोली स्लोली मतलब धीरे धीरे से कट करना है ताकि दाल जो है ना वो बाहर ना आए। तो यहाँ पे बहुत आराम आराम से काम करना है। और मैंने उधर तेल गरम होने के लिए रख दिया है और इन्हें हम डीप फ्राई करेंगे तेल में और धीमी आंच में पकाएंगे ताकि अंदर तक दाल पक जाए अच्छे से। तो इनको पकने में ना काफ़ी टाइम लगता है। तो सारे रोल मैंने अच्छे से कट कर लिए। अब मैं इन्हें एक एक करके उठा के तेल में डालूंगी। तो दो तीन स्लॉट में ये पकेंगे, एक साथ ही सारे नहीं पक पाएंगे। तो यहाँ पे पकौड़ियों को आराम से ही फ्राई करना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। एक साइड जब थोड़ा सा पक जाएंगी तब इन्हें हम दूसरी साइड पे पलट देंगे, वो भी एक एक करके पलटना है इस तरह से। और एक साथ सारे नहीं पलटना है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएंगे, मतलब कि खुल भी सकते हैं। तो थोड़ा सा टाइम दे के फिर इनको पलटना है। तो एक स्लॉट मेरा निकल गया है और ये अच्छे से पक गए हैं। और अभी मैंने दूसरा भी डाल दिया है। तो बस दो बार में ही मेरे जो सारी पकौड़ियाँ हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगी। तो पकौड़ियाँ हमारी बन गई हैं और हमने खाना भी स्टार्ट कर दिया है और हम इसे खाएंगे कोल्ड ड्रिंक के साथ में। तो काफ़ी टेस्टी और यमी सी बनी थी। तो चलिए मिलवाते हैं आपको अभी फ़िलहाल अथर्व से। हाय हेलो करो बेबी।
हेलो करो, आप मुंडन के बाद वीडियो में नहीं आए? तो अभी शाम का समय हो रहा है, यही करीब सात बज रहे थे, तो तभी मैंने बनाना स्टार्ट कर दिया था क्योंकि हमें कोल्ड ड्रिंक के साथ में पकौड़ियाँ चाहिए थी, तो इसलिए मैंने आज डिनर बनाना थोड़ा सा जल्दी स्टार्ट कर दिया था। और ये सब्ज़ी काफ़ी टाइम लगने वाली थी, तो इसलिए मैंने जल्दी डिनर बनाना स्टार्ट कर दिया। और मसाला भी मैंने पीस कर रख लिया है। मसाले में वही अपने रेगुलर स्पाइसीज, हल्दी, धनिया, नमक और गरम मसाला, लहसुन, अदरक, तो यही सबको मैंने पेस्ट कर लिया है। और प्याज को भी मैंने साथ ही पीस दिया है। तेल गरम हो चुका तो इसमें मैंने मसाला डाल दिया है और अभी मसाले को तो अच्छे से पकाना है। और यहाँ पे जो बचा हुआ तेल है उसको मैं टिफ़िन में डालकर रख दूँगी, नहीं तो ये खुला इसमें धूल मिट्टी जाएगी तो ये ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने टमाटर भी डाल दिए हैं। ये एक नया एक्सपेरिमेंट है। बेसिकली मैं इस सब्ज़ी में टमाटर यूज नहीं करती हूँ, बट आज मैं इसमें ना दो टमाटर मैंने काट के डाले हुए हैं। देखते हैं कैसा टेस्ट आता है टमाटर के साथ में। अदरवाइज़ इस सब्ज़ी में टमाटर नहीं डालती हूँ। तो टमाटर भी मसाले के साथ अच्छे से गल गए हैं और अभी हम इसमें ऐड कर देंगे सारी की सारी पकौड़ियाँ। और यहाँ पे थोड़ा सा इनको भूनेंगे मसाले के साथ में और फिर उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही रखेंगे क्योंकि अभी ये सब्ज़ी थोड़ा सा पकेगी तो, और करी जैसी आपको चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसमें पानी ऐड कर देती हूँ। तो ये करीब दो ग्लास पानी है जो मैंने कि इसमें सब्ज़ी में डाला है। और अभी बस इसको ढककर पकाना है, मैं इसमें सीटी नहीं लगाऊंगी, तो ढक्कन को सिर्फ ऐसे खुला ही छोड़ दूँगी, ऐसे ढक देना है, बंद नहीं करना है कुकर को, सीटी नहीं लगानी है। और गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है। तो जब तक मेरी सब्ज़ी इधर पक रही है तो और भी काम है किचन के, तो फटाफट से मैं इधर बर्तन धुल लेती हूँ। तो लंच के बर्तन अभी हमारे पड़े हुए थे तो उन्हीं को धुलना है। तो यहाँ पे सारे बर्तन मैं फटाफट से बाहर पानी से मैंने पहले वॉश करके निकाल दिए, फिर इनको मैं साबुन से अच्छे से मांज दूँगी और फिर उसके बाद हम इनको एक एक करके पानी से धुल देंगे। तो डिनर में मैं सिर्फ सब्ज़ी और रोटी ही बनाऊंगी, राइस नहीं बनाऊंगी। तो यहाँ पे बर्तन धुलने के बाद मैं आटा भी लगा कर रख दूँगी और फिर जब हम लोग खाएंगे तो फिर उसी समय में रोटियाँ सेक लूँगी। तो चलिए फटाफट से बर्तन धुल कर रख देती हूँ। और शाम की चाय भी हमने पी थी। और आजकल लॉकडाउन में सब लोग घर पे ही हैं, ऑफिस होता है पर अल्टरनेट डेज़ पे ऑफिस होता है, तो आजकल चाय बहुत पी जा रही है घर में, चाय और ये सब चीज़ें बहुत चल रही हैं। ये ना मेरा जो सिंक है ना आजकल खाली ही नहीं रहता, हर समय बर्तन उसमें इकट्ठे ही रहते हैं, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बनता रहता है और बर्तन इकट्ठे होते रहते हैं। बर्तन मैंने सारे धुल दिए हैं, लंच से अभी तक के जितने भी बर्तन थे वो वो सारे मैंने वॉश करके रख दिए हैं। तो इनको मैं स्टैंड पे रख देती हूँ साथ ही साथ। और यहाँ इधर को थोड़ा सा खाली है ना तो इधर पानी भर जाता है, तो ये सारा मैंने क्लीन कर दिया है बिल्कुल। और अभी मैं सब्ज़ी को ना थोड़ा सा चला दूँगी। तो अभी सब्ज़ी पक्की नहीं है, अभी और पकेगी, थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है। जब तक मैं यहाँ पे आटा लगा कर रख देती हूँ तो सिर्फ मुझे रोटियाँ सेकनी रह जाएंगी, क्योंकि अभी रोटियाँ सेक कर नहीं रखूँगी, अभी खाने का टाइम हुआ नहीं है, रोटियाँ सारी ठंडी हो जाएंगी। तो जब हमें खाना होगा तभी मैं रोटी सेकूँगी। तो आटा लगा कर मैं रख आई और यहाँ पे टीवी देख रहे हैं अथर और उसकी सिस्टर, मतलब कि दीदी की लड़की आई हुई है, तो वो दोनों यहाँ पे टीवी <laughs> देख रहे हैं, तो मैं भी आ गई।
वाह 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 वाह। वाह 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 वेरी गुड।
तो अथर्व आजकल बहुत मस्ती करने लगा है, वो भी कुछ ना कुछ एक्टिविटी करता रहता है। तो ऐसे ही हमारा जो टाइम है वो कट जाता है। तो इसके बाद हम करेंगे डिनर। हेलो, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैंने ना arbi ke patte ki sabji बनाई थी दाल लपेट के, जैसे कि आपको मैंने दिखाया। तो रेसिपी मैंने शूट की थी, तो आज के व्लॉग में प्रॉपर रेसिपी थी। और इस व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care, good night.